Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA. So uh, guys, lecture number 30 है for MCQs on uh, Indian freedom struggle and important MCQs discuss करेंगे जो आपके लिए काफ़ी important रहेंगे। लास्ट मोमेंट्स चल रहे हैं आपके एग्जाम के पास। सो, uh, ये लेक्चर्स अल्टीमेटली काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहेंगे लास्ट मिनट रिवीजन के लिए। तो डेफिनेटली इन लेक्चर्स को देखना है आपने और अच्छे से uh, जो भी हम यहाँ पर पॉइंट्स डिस्कस कर रहे हैं वो सारे पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अच्छे से उनको कवर करना है। एंड पीडीएफ की तो बिल्कुल चिंता नहीं करनी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एंड ये एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स के ऊपर बेटा ज़रूर जाना है एक बार। इसका एक फ्री टेस्ट भी गिवन है, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है और फिर आपके पास कोर्स का भी लिंक है। तो एमसीक्यू कॉम्बो कोर्स में industrial relation, labour law, social security और GAP के एमसीक्यूज आपको मिलेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, सोल्यूशंस भी उसके अवेलेबल हैं। नॉन वीडियो कोर्स है तो क्वेश्चंस करके आप उसके सोल्यूशंस देख सकते हो। एंड पीडीएफ फाइल्स भी इसके अंदर आपको मिल जाती हैं जो यूट्यूब के लेक्चर्स हैं, तो उसके लिए फिर वो आपको अलग से लेने की जरूरत नहीं है। UPSC EPFO code use करके 50% ऑफ आपको मिलता है। एंड इंश्योरेंस के भी इसके अंदर अभी 3 टेस्ट्स जो हैं वो डले हुए हैं, तो जो apfc वाले बच्चे हैं उनके लिए भी काफ़ी यूजफुल रहेगा। फटाफट से क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। पहला question, B R Ambedkar was elected to the constituent assembly from, किधर से B R Ambedkar constituent assembly का जो पार्ट बने थे, कौन से प्रोविंस से वो आए थे? तो इस टाइप के कई बार फैक्चुअल क्वेश्चंस यूपीएससी के अंदर वो डायरेक्टली पूछ लेता है। वेस्ट बंगाल, बॉम्बे, मध्य भारत या पंजाब। सो, यहाँ पर देखो आप, जो वैसे B R Ambedkar Bombay presidency को बिलोंग करते थे, बट उनका जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इलेक्शन हुआ था वो बॉम्बे से ना होकर के वेस्ट बंगाल से हुआ था। तो यहाँ पर आंसर होने वाला है आपका ऑप्शन ए, ठीक है, क्योंकि कई बार बच्चे जिसको नहीं आता होता ना आंसर, वो इसमें इस तरीके से ही बॉम्बे प्रेसिडेंसी बहुत सारे बच्चे लगा करके आएंगे answer. Okay, next, the Anarchical and Revolutionary Crimes Act 1919 was popularly known as the. बहुत सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, बिल्कुल भी मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। Option A Rowlatt Act, B Pitt's India, C Indian Arms Act, D Ilbert Bill. मेरे हिसाब से जो बच्चा तैयारी करके गया है, जो एक सीरियस बच्चा है, उसके लिए तो एक ये संडे ट्रीट क्वेश्चन है, ठीक है। संडे ट्रीट की भाई आप अपना संडे खराब करके पेपर देने आए हो तो चलो आसान सा सवाल पूछ लेते हैं। आंसर है option A Rowlatt Act, Rowlatt Act. Okay, so Rowlatt Act का बिल्कुल बेसिक जानेंगे, अभी हम यहाँ पर फीचर्स नहीं डिस्कस कर रहे हैं, वो आने वाले क्वेश्चंस के अंदर अपकमिंग वीडियोस में रॉयलेट एक्ट हम पूरा भी डिस्कस करेंगे, डू नॉट वरी। तो बेसिकली मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स आने से 6 महीने पहले आया था ये। अभी पिछले लेक्चर के अंदर हमने क्वेश्चन भी देखा था जिसके अंदर क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछा हुआ था, और क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर के अंदर मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म्स और आपके रॉयलेट एक्ट दोनों गिवन थे। तो बच्चे अल्टीमेटली कंफ्यूज हो जाते हैं कि 1919 में आए थे दोनों, 1919 में आए थे, अपने को एग्जैक्टली नहीं पता होता कि कौन सा पहले आया कौन सा बाद में। तो मैंने आपको तब भी बताया था कि स्टार्टिंग ऑफ 1919 अराउंड फेब में आपका रॉयलेट एक्ट आया था और नवंबर में कहीं जा करके आपका मॉन्टेग क्लेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आए थे। तो याद रखना ये क्रोनोलॉजी के अंदर कंफ्यूजन ना हो किसी भी तरीके की, छः महीने पहले आया था मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म से, ठीक है। अब मॉन्टफोर्ड रिफॉर्म, जब ये आपका रॉयलेट एक्ट आया ना, तो इस समय पे दो बिल इंट्रोड्यूस किए गए थे लेजिस्लेटिव काउंसिल में, उनमें से एक तो खारिज हो गया था, ठीक है। दूसरा आपका जो कानून था वो defence of India regulation act 1915 का ही एक तरीके से एक्सटेंशन था, मार्च 1919 में पास हो गया था और ऑफिशियली इस एक्ट का नाम था anarchical and revolutionary crimes act और पॉपुलरली इसको रॉलेट एक्ट बोला जाता है, ठीक है। तो anarchical and revolutionary crimes act और रॉलेट एक्ट बिल्कुल सेम है। ये जो पर्टिकुलर एक्ट है, ये, ये जो पर्टिकुलर बिल के प्रोविजंस थे, ये एक पर्टिकुलर कमेटी की रिकमेंडेशंस के ऊपर बेस्ड थे, जिसका नाम था रॉयलेट कमीशन, जिसके हेड थे सर सिडनी रॉयलेट, और इन्हीं के नाम से इसको रॉयलेट एक्ट बोला जाने लगा। और इस एक्ट का मेन एजेंडा क्या था, जो भी सिडिशियस कॉन्स्पिरेसीज चल रही थी ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट हिंदुस्तानियों के द्वारा, बेसिकली जो भी रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ चल रही थी, सेडिशियस कॉन्स्पिरेसीज चल रही थी, उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए ये पर्टिकुलर बिल जो है वो पास किया गया था। बिल के अंदर क्या पॉइंट्स हैं वो हम आने वाले क्वेश्चंस के अंदर डिस्कस करेंगे, do not worry. Okay, so जब ये बिल आया तो जितने भी हिंदुस्तानी थे इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर, उन्होंने इस बिल के अगेंस्ट वोट किया था, लेकिन उनकी चली नहीं क्योंकि वो तो माइनॉरिटी में थे और जो बाकी के नॉमिनीज थे, जो ब्रिटिश नॉमिनीज थे, ऑफिशियल नॉमिनीज थे, वो मेजॉरिटी में थे, तो अल्टीमेटली ये बिल पास हो गया। और ये बिल पास होने के बाद जो भी इंडियन इलेक्टेड मेंबर्स थे ना, जिसमें आपके मोहम्मद अली जिन्ना, मदन मोहन मालविया, मजहर उल हक, इन सबने रिज़ाइन कर दिया था प्रोटेस्ट में कि आप ये कैसा बिल लेकर के आ रहे हो। तो ये सारे पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट हैं। स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन अगर वो पूछता है, जैसे फॉर एग्जांपल वो एक स्टेटमेंट डाल देगा that uh, after the passage of Rowlatt Act, all the elected Indian members resigned except Muhammad Ali Jinnah. ठीक है, बच्चों के माइंड में एक साइकी क्रिएट करने के लिए ना कि भाई मोहम्मद अली जिन्ना तो वैसे ही मुस्लिम लीग के मेंबर थे, ये था वो था, तो उन्होंने ज्वाइन, उन्होंने नहीं रिजाइन किया हुआ किया होगा। ठीक है, तो अल्टीमेटली आंसर तो इसका क्या है कि मोहम्मद अली जिन्ना ने भी रिजाइन किया था। देखो वैसे भी Mohammad Ali Jinnah was a true nationalist, वो जो वो पाकिस्तान वाला उनका रुख बना ना, वो नाइनटीन थर्टीज़ में, एंड ऑफ नाइनटीन थर्टीज़ के आसपास जाकर के कहीं बना, उसके भी मल्टीपल रीजंस थे। ठीक है, सो यहाँ पर आंसर जो है वो आपका उस हिसाब से डिसाइड होगा। Third question, The meeting of Indian and British political leaders during 1930 to 32 in London has often been referred to as the first, second and third roundtable conference. It would be incorrect to refer them as such because refer them as such मतलब कि ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक तरीके से इसको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस बोलना गलत है। क्यों?
पहला कि Indian National Congress did not take part in two of them, Congress ने दो में पार्ट नहीं लिया। अच्छा, Indian parties other than Indian National Congress participating in the conference represented sectional interest and not the whole of India, कि भाई कांग्रेस के अलावा जो बाकी पार्टीज ने पार्टिसिपेट किया भी वो सिर्फ अपने अपने सेक्शंस के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, पूरे देश को, भारत को रिप्रेजेंट जो है वो नहीं कर रहे थे। थर्ड स्टेटमेंट है कि British Labour Party had withdrawn from the conference, thereby making the proceeding of the conference partisan. British Labour Party बाहर हो गई थी। D, it was an instance of a conference held in three sessions and not that of three separate conferences. कि ये भैया एक ही कॉन्फ्रेंस थी जो तीन अलग-अलग सेशंस में एक तरीके से कंडक्ट हुई और ना कि तीन अलग कॉन्फ्रेंसेस थी। ठीक है, तो यहाँ पर देखो जो सबसे पहली स्टेटमेंट है, पहली स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है। इंडियन नेशनल कांग्रेस ने <clears throat> दो में पार्टिसिपेट नहीं किया था, पहले वाली में पार्टिसिपेट नहीं किया था। ठीक है, उस टाइम पर क्या चल रहा था, सीडीएम, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट चल रहा था। फिर जब पहली कॉन्फ्रेंस हो गई तो ब्रिटिशर्स ने कहा, अंग्रेजों ने कहा कि यार कांग्रेस जो है वो इंडिया की एक बहुत मेजर पार्टी है और जब तक कांग्रेस नहीं आएगी तब तक कॉन्फ्रेंसेस का कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद कांग्रेस को मनाने के लिए गांधी इरविन पैक्ट साइन हुआ, जिसमें गांधी जी ने बोला ठीक है कांग्रेस जो है वो सेकंड में पार्टिसिपेट करेगी सेकंड कॉन्फ्रेंस के अंदर एंड uh, हम तब तक सीडीएम को सस्पेंड कर देंगे। तो दूसरी में जाकर के गांधी जी बैठ गए। तीसरी में फिर कांग्रेस नहीं गई, तो कांग्रेस ने दो में पार्टिसिपेट नहीं किया, एक में किया था। बाकी की जो पार्टीज थी कांग्रेस के अलावा वो इंडिया को रिप्रेजेंट नहीं कर रही थी, वो सिर्फ और सिर्फ अपने सेक्शनल इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट कर रहे थे। सेकंड स्टेटमेंट भी सही है। ब्रिटिश लेबर पार्टी भी विड्रॉ कर गई थी, ये भी सही है। ठीक है, तो ये लेकिन ये पॉइंट्स तो बिल्कुल सही हैं, लेकिन इनमें से कोई भी रीजन नहीं बना कि अल्टीमेटली इसको क्यों गलत होगा कहना कि ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, क्योंकि अल्टीमेटली कॉन्फ्रेंस ही ये एक ही थी, पर ये तीन सेशंस के अंदर हुई कि भाई जैसे पहली के अंदर ब्रिटिशर्स को लगा यार कांग्रेस नहीं है तो क्या बात करेंगे, तो इसीलिए उन्होंने कहा चलो इसको थोड़ी देर के लिए सस्पेंड कर देते हैं, फिर सेकंड में कांग्रेस को भी बुलाएंगे सेकंड सेशन में, तब बात करेंगे। तो इसी वजह से ऐसा कहा जा सकता है कि ये तीन अलग-अलग कॉन्फ्रेंसेज नहीं थी, ये कॉन्फ्रेंस एक ही थी जिसको तीन सेशंस के अंदर कंडक्ट किया गया। तो आंसर यहाँ पर डी होगा। Next question, who among the following was a prominent leader of Congress Socialist Party? इनमें से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का प्रोमिनेंट लीडर है? Option A M N Roy, B Ganesh Shankar Vidyarthi, C Pattom Thanu Pillai, D Acharya Narendra Dev. Prominent leader of Congress Socialist Party, तो आंसर यहाँ पर होगा आपका ऑप्शन डी। तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के दो लीडर्स थे जो प्रोमिनेंट थे इसकी फाउंडेशन में, आचार्य नरेंद्र देव और जेपी नारायण। 1934 में फाउंडेशन हुई थी। जेपी नारायण हमारे पास ऑप्शंस में नहीं है, सिर्फ आचार्य नरेंद्र देव है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, लिस्ट वन और लिस्ट टू को मैच करना है आपने। एक तरफ आपको ऑथर्स के नाम गिवन है, दूसरी तरफ आपको बुक्स के नाम गिवन है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी, एम के गांधी, सुभाष चंद्र बोस, लाजपत राय। तो देखो इनमें से एम के गांधी मेरे हिसाब से बहुत सिंपल है, हिंद स्वराज, क्योंकि हिस्ट्री पढ़ी है तो हिंद स्वराज का जिक्र काफ़ी बार आता है। तो बी का तो वन हो गया, बी का अगर वन है तो उस हिसाब से बी और डी ऑप्शन तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए, ठीक है। अब अगर बी का वन है तो डेफिनेटली आप देखोगे कि ए का फोर होएगा, क्योंकि ए और सी दोनों ऑप्शंस में ए का फोर है, यानी कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी की अ नेशन इन मेकिंग हो गई। सुभाष चंद्र बोस की भी काफ़ी फेमस बुक है और पिछले कुछ दिनों, पिछले कुछ सालों में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रही है, द इंडियन स्ट्रगल। तो सी का टू हो जाएगा, सी का टू हो जाएगा तो आंसर आपका यहाँ पर ऑटोमेटिकली सी हो जाएगा। दैट मीन्स ला, लाला लाजपत राय की जो बुक है उनका नाम क्या हो गया, ऑटोबायोग्राफिकल। ओके, सो हिंद स्वराज गांधी जी ने ये किताब लिखी थी और इस किताब में बेसिकली गांधी जी एक आइडिया देते हैं कि देखो अंग्रेज क्या बोलते थे कि भारत तो कभी एक देश था ही नहीं, India was never a nation. अंग्रेज बोलते थे कि इंडिया कोई नेशन थोड़ी था, इंडिया तो एक टेरिटरी थी जिसमें अलग-अलग राजा रजवाड़े थे, अलग-अलग प्रिंसेस थे, इंडिया में अलग-अलग कल्चर के लोग थे, अलग-अलग रिलीजन था, इंडिया कभी भी देश नहीं था एक, ठीक है। और ब्रिटिशर्स ने आकर के एक तरीके से इसको यूनाइट किया है, ठीक है। बट गांधी जी ने क्या बोला कि नहीं, भारत हमेशा से एक देश था और अंग्रेजों के आने के बाद जो उल्टा कल्चरल यूनिटी थी इंडिया के अंदर, उस कल्चरल यूनिटी को अंग्रेजों ने तोड़ दिया। ओके, एंड नेक्स्ट है इंडियन स्ट्रगल, 1920 टू 1942 के बीच के पीरियड की ये बुक है। बेसिकली इस पीरियड को ये डिस्क्राइब करती है। दो पार्ट्स में लिखी गई थी, नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने लिखी थी and very important book it is. Sixth question, Jawaharlal Nehru से रिलेटेड कुछ स्टेटमेंट गिवन है आपको। पहला, he was the president of Congress party in 1947। 1947 में कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को प्रिसाइड कर रहे थे। First Congress ministry in United Provinces before India's independence. पहली कांग्रेस मिनिस्ट्री यूनाइटेड प्रोविंसेस जो आपका प्रेजेंट है उत्तर प्रदेश वाला एरिया है, वो इन्होंने ही बनाई थी इंडिया की आज़ादी से पहले। इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहले, दूसरा, तीसरा तीनों करेक्ट है, पहला और तीसरा करेक्ट है, पहला और दूसरा नन। आंसर है डी, इनमें से कोई भी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि कांग्रेस के प्रेसिडेंट कौन थे 1947 में इंडिपेंडेंस के टाइम पर? आचार्य जेबी कृपलानी। याद रखना है, इंडिविजुअली क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के प्रेसिडेंट थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और पहली जो कांग्रेस मिनिस्ट्री फॉर्म हुई थी इंडिया के इंडिपेंडेंस से पहले यूनाइटेड प्रोविंसेस में, वो फॉर्म की थी जीबी पंत ने। तो तीनों ही एरियाज में Jawaharlal Nehru was not there.
Next question, which one of the following is not correct about the cabinet mission plan? इनमें से क्या कैबिनेट मिशन प्लान के से रिलेटेड करेक्ट नहीं है? Option A provincial grouping, B interim cabinet of Indians, C acceptance of Pakistan, D constitution framing rights. अच्छा जी, एक्सेप्टेंस ऑफ पाकिस्तान, देखो कैबिनेट मिशन प्लान ने कभी भी पाकिस्तान को एक्सेप्ट नहीं किया, तो आंसर यहाँ पर आपका सीधा सीधा सी हो जाएगा, ये इनकरेक्ट है। तो कैबिनेट मिशन प्लान को डिस्कस करेंगे। तो कैबिनेट मिशन प्लान के अंदर मेन मेन पॉइंट्स क्या थे? सबसे पहले rejection of the demand for a full fledged Pakistan. हमेशा याद रखना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि नहीं कैबिनेट मिशन प्लान ने एक्सेप्टेंस दे दी होगी तभी तो पाकिस्तान बना। नहीं, कैबिनेट मिशन प्लान तो पाकिस्तान के अगेंस्ट था। देखो असलियत में तो अंग्रेज कभी भी इंडिया को डिवाइडेड नहीं छोड़ के जाना चाहते थे। उनको लगता था कि यार अगर हम ये डिवाइडेड इनको छोड़ जाएंगे और कन्फ्लिक्ट जोन में छोड़ जाएंगे तो बदनामी फ्यूचर में हमारी होगी, भविष्य में लोग कहेंगे कि देखो अंग्रेज़ों ने रूल करके इनको तोड़ मोड़ के छोड़ दिया। तो ब्रिटिशर्स अगेंस्ट थे एक डिवाइडेड कंट्री के। उसके बाद जी जो भी एग्जिस्टिंग प्रोविंसेस थे उनको इन्होंने तीन सेक्शंस के अंदर डिवाइड कर दिया। जो भी एग्जिस्टिंग प्रोविंसेस थे तीन सेक्शंस के अंदर डिवाइड कर दिया, ए बी सी। एंड इन्होंने बोला कि जो जब देश आज़ाद होगा तो थ्री टीयर एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेचर होगा, एक होगा प्रोविंशियल लेवल के ऊपर, एक होगा सेक्शनल लेवल के ऊपर और एक होगा यूनियन। यानी कि एक तो जो राज्य है, जो प्रोविंस है, उसका अपना लेजिस्लेचर होगा, उसका अपना एग्जीक्यूटिव होगा। एक सेक्शन, तीन सेक्शंस में बांटा ना हमने अलग अलग प्रोविंसेस को, section A, section B, section C, तो एक सेक्शन का भी अपना प्रोविंशियल असेंबली होगा और एग्जीक्यूटिव होगा, जो बेसिकली उस एग्जेक जो उस सेक्शन की प्रोविंसेस है उनको रिप्रेजेंट करेगा। और फिर एक यूनियन लेवल पे आ गया। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर जो मेंबर्स इलेक्ट होंगे वो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन से इलेक्ट होंगे, ठीक है। एंड तीन ग्रुप्स में वोटिंग होगी, general, Muslim and Sikhs. Constituent assembly जो है 389 मेंबर्स की बॉडी होगी, ठीक है, जिसके अंदर प्रोविंसेस के 292 मेंबर्स होंगे। ओके, चीफ जो कमिश्नर, चीफ कमिश्नर्स प्रोविंसेस है, यानी कि जो डायरेक्टली इंपीरियल रूल के अंदर जैसे आज आपकी यूनियन टेरिटरीज होती हैं उस टाइप की, उसमें उनमें से चार आएंगे और 93 मेंबर्स जो हैं वो प्रिंसली स्टेट्स सेंड करेंगे। अब ये जो ए, बी और सी की ग्रुपिंग है, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के अंदर ये अलग-अलग बैठेंगे, वो अपने प्रोविंसेस का कॉन्स्टिट्यूशन खुद डिसाइड करेंगे। एक तो यूनियन का कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, एक ही अपना अपना खुद का कॉन्स्टिट्यूशन भी डिसाइड करेंगे। ओके, एंड एक यूनियन का कॉन्स्टिट्यूशन और एक प्रोविंसेस का कॉन्स्टिट्यूशन। जो सेंटर होगा यानी कि जो यूनियन है उसके पास डिफेंस, डिफेंस, कम्युनिकेशन और एक्सटर्नल अफेयर्स की पावर होंगी। फेडरल स्ट्रक्चर होगा। कम्युनल क्वेश्चन जो भी होगा, कम्युनल बेसिकली डिफरेंट कम्युनिटीज से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर सेंट्रल लेजिस्लेचर में आएगा उसमें दोनों कम्युनिटीज की मेजॉरिटी होनी चाहिए जब वोटिंग हो रही है, सिंपल मेजॉरिटी। प्रोविंसेस के पास रेजिडुअल पावर्स होंगी और पूरी ऑटोनॉमी होगी। जैसे आज की डेट में जब हमारा अब असली में जो कॉन्स्टिट्यूशन बना हुआ है उसमें रेजिडुअल पावर्स सेंटर के पास हैं। कैबिनेट ने कहा था कि रेजिडुअल पावर्स प्रोविंसेस के पास होंगी। प्रिंसली स्टेट्स जो हैं वो अब ब्रिटिश पैरामाउंटेसी के अंडर नहीं होंगी and they will be free कि वो सक्सेसर जो गवर्नमेंट्स है उनके साथ अरेंजमेंट में आ सकें and they can also be independent. British government के साथ डायरेक्टली वो एग्रीमेंट कर सकते हैं। फर्स्ट जनरल इलेक्शंस के बाद प्रोविंस जो है it will be free to come out from a group, जो एबीसी ग्रुपिंग हुई है उसमें से वो बाहर निकल सकते हैं अगर वो चाहे तो। और पहले जनरल इलेक्शन के 10 साल बाद जो प्रोविंस है वो रिकंसीडर कर सकती है कि वो एक पर्टिकुलर ग्रुप या एक पर्टिकुलर यूनियन का पार्ट रहना चाहती है या नहीं, and they can decide to come out of the union also. तो बेसिकली ये ब्रेकेबल एक अरेंजमेंट था। ओके, और इंटरिम गवर्नमेंट बनाई जाएगी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से। जब तक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कॉन्स्टिट्यूशंस वगैरह फ्रेम होगा तब तक वो इंटरिम गवर्नमेंट जो है देश को चलाएगी। तो ये मेजर जो फाइंडिंग्स थी वो थी कैबिनेट मिशन प्लान की। याद करनी है, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नेक्स्ट आ जाते हैं। नेक्स्ट में भी अगेन मैच द फॉलोइंग है और आपको एक तरफ तो ऑर्गेनाइजेशंस के नाम गिवन है और दूसरी तरफ एक तरीके से उनके चीफ फाउंडर्स के नाम गिवन है। ठीक है, जैसे अभिनव भारत सोसाइटी, अनुशीलन समिति, गदर पार्टी, स्वराज पार्टी। तो गदर पार्टी तो मैं ऑलरेडी आपके साथ in one of the previous lectures discuss कर चुका हूँ, तो इजीली आप बता सकते हो लाला हरदयाल। ठीक है, लाला हरदयाल, तो सी का तो टू होगा, सी का टू होगा तो ए और बी तो वैसे ही एलिमिनेट हो गए, और सी का टू है तो मतलब डी का थ्री है, क्योंकि देखो दोनों ऑप्शंस में डी का थ्री है तो डी का तो थ्री ही होना है। स्वराज पार्टी में सी आर दास चले गए, ठीक है जी, जो नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के बाद फॉर्म हुई थी। अब वी डी सावरकर और श्री अरबिंदो घोष के अंदर जो है कंफ्यूजन है, तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। जो अभिनव भारत सोसाइटी थी ये थी वी डी सावरकर की और अनुशीलन समिति थी श्री अरबिंदो घोष की। तो Savarkar and his brother organised Mitra Mela, जो एक सीक्रेट सोसाइटी थी 1899 में, और ultimately this merged with Abhinav Bharat in 1904। तो अभिनव भारत के साथ सावरकर का एसोसिएशन आ गया। ओके, एंड प्रमोथा मित्र, बरिंद्र कुमार घोष और जितेंद्र नाथ बनर्जी ने अनुशीलन समिति की फाउंडेशन की थी, which was later joined by Aurobindo Ghosh. तो Aurobindo Ghosh was associated with Anushilan Samiti in Calcutta. तो ये दोनों पॉइंट्स आपने ध्यान रखने हैं। Next question again match the following का है। आपको ईयर गिवन है और इवेंट गिवन है, जैसे 1883, 1906, 1927, 1932। ओके, तो एक साथ तरफ आपको गिवन है announcement of communal award, formation of the All India States People Conference, foundation of Muslim League, first national session of National Conference at Calcutta. अच्छा, तो देखो नेशनल कॉन्फ्रेंस कांग्रेस से पहले बनी थी, तो 1883 में इसका सेशन हुआ था, तो ए का तो 4 होना है। अगर ए का 4 होना है तो मतलब बी और सी डी ऑप्शन तो एलिमिनेट हो गए। ए का अगर 4 है तो डेफिनेटली बी का 3 है, क्योंकि दोनों ऑप्शंस में बी का 3 है, तो बी का 3 हो गया, मुस्लिम लीग बन गई 1906 में। अब कम्युनल अवार्ड अनाउंस हुआ था आपका 1932 में after the end of your round table conferences, तो डी का आपका 2 होना है। अगर डी का 2 होना है तो डेफिनेटली आंसर जो है वो ए हो जाएगा। Okay, so the right answer is, sorry D का 1 हो गया ना अनाउंसमेंट ऑफ कम्युनल अवार्ड, तो राइट आंसर हो गया आपका सी। ओके, राइट आंसर हो गया आपका सी। ऑल राइट, तो दो सेशंस हुए थे इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस के कांग्रेस से पहले, 1883 और 1885। 1885 के अंदर एक तरीके से वो ज्वाइंट सेशन होना था। All right, and Surendra Nath Banerjee और आनंद मोहन बोस जो थे वो मेन आर्किटेक्ट्स थे इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस की फाउंडेशन में। ये भी नाम आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। All India Muslim League दिसंबर 30 1905 में इसकी फॉर्मेशन हुई थी as an anti Congress front front और जो रिएक्शनरी एलिमेंट्स थे लाइक नवाब सलीमुल्ला ढाका के, ये बेसिकली ब्रिटिशर्स ने ही एनकरेज किया था इनको, डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिसी थी उसके accordingly. All India States People Conference basically ये पॉलिटिकल मूवमेंट थी जो प्रिंसली स्टेट्स थी, जो राजा रजवाड़ाओं के अंडर जो स्टेट्स थी उनके अंदर ये ऑर्गेनाइजेशंस जो बन रहे थे, प्रजामंडल या लोक परिषद कहते थे, उनके रिप्रेजेंटेटिव्स की ये एक ऑर्गेनाइजेशन थी। एंड पहला सेशन इसका बॉम्बे में दिसंबर 1927 में कंडक्ट किया गया था। कम्युनल अवार्ड ये अनाउंस किया था ब्रिटेन के उस समय के प्रधानमंत्री रैमसे मैकडोनल्ड्स ने। लंदन में इसकी अनाउंसमेंट हुई थी अगस्त सिक्सटीन नाइनटीन थर्टी टू। एंड ये कम्युनल अवार्ड जो है एक पर्टिकुलर कमेटी जिसको इंडियन फ्रेंचाइजी कमेटी भी बोला जाता है या लोथियन कमेटी बोला जाता है, उसकी रिकमेंडेशन या उसकी फाइंडिंग्स के ऊपर ये रिपोर्ट बेस्ड थी। और इस रिपोर्ट में बेसिकली कम्युनल अवार्ड में सेपरेट इलेक्टोरेट्स की बात हुई, सेपरेट इलेक्टोरेट्स और सीट रिजर्वेशन फॉर माइनॉरिटीज़, और इसके अंदर डिप्रेस्ड क्लासेस को भी जो है 78 रिजर्व सीट्स प्रोवाइड की गई थी। और इसी के बाद वो पूना पैक्ट वाली चीज़ हुई थी, गांधी जी जो है वो इसके स्ट्रिक्टली अगेंस्ट थे कि आप विद इन हिंदू कम्युनिटी भी रिजर्वेशन की बात कर रहे हो, तो अल्टीमेटली फिर पूना पैक्ट हुआ था गांधी जी और अंबेडकर के बीच में। तो कम्युनल अवार्ड में बेसिकली यही हुआ था कि सीट्स की रिजर्वेशन, देखो माइनॉरिटीज़ को तो 1909 में रिजर्वेशन दे दी गई थी मुस्लिम्स को तो, बट यहाँ पर जो मेन प्रॉब्लम थी इंडियंस को वो थी जो डिप्रेस्ड क्लासेस को with in the Hindu community जो रिजर्वेशन दी जा रही थी, उससे प्रॉब्लम थी।
Tenth question, which among the who among the following suggested the winding of Indian National Congress after India attained independence? तो यहाँ पर आंसर बहुत इजी है, महात्मा गांधी। तो महात्मा गांधी क्या बोलते थे कि देखो कांग्रेस का काम था आज़ादी दिलाना, कांग्रेस बनी थी आज़ादी दिलाने के लिए, और जब एक बार हिंदुस्तान आज़ाद हो गया तो उसके बाद आप कांग्रेस को डिसॉल्व कर दो और लोगों के ऊपर छोड़ दो। तो जो कांग्रेस वाले लोग थे वो, वो थोड़ा सा कहते नहीं बापू तो अजीब बातें कर रहे हैं कि इतने समय से आज़ादी के लिए लड़ रहे हैं और अब जब सरकार बनाने का, राज करने का समय आया तो कह रहे हैं कांग्रेस को डिसॉल्व कर दो। तो ये बात मानी नहीं गई थी गांधी जी की और नाराज़ हुए थे काफ़ी वो, बट छोड़िए वो सब, आंसर अपना सी है। चलिए, so these were the quick 10 questions guys and I hope you guys enjoyed it. And कोई भी डाउट हो टेलीग्राम पर या कमेंट में पूछें, and will see you in the next class. Till then take care and bye.